और कांग्रेस के विधायक राकेश मावई ने मुरैना जिला अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने PCCchiefkamalnath को पत्र लिखकर इस्तीफा दिया। बताया जा रहा है कि राकेश मावई ने निकाय चुनाव में गुर्जर समाज को टिकट नहीं देने से लंबे समय से वो नाराज चल रहे थे, नाराज थे। हालाँकि उनका कहना है कि एक व्यक्ति एक पद के फॉर्मूले के तहत इस्तीफा दिया है, मैं अपनी विधानसभा क्षेत्र में समय देना चाहता हूं, इसलिए जिला अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दिया है। वहीं उन्होंने कहा कि पार्टी से कोई नाराजगी नहीं है और निकाय चुनाव के समय जो नाराजगी थी वो खत्म हो चुकी है। अब कांग्रेस पार्टी 2023 की तैयारी में है।
ऐसे कांग्रेस विधायक राकेश मावई ने जिलाध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया। हमारे साथ मौजूद हैं, बात करेंगे, उनसे बात करेंगे। सर, क्या वजह है कि जिलाध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया?
देखिए भैया कुछ नहीं है, चूँकि मैं पिछले 12 वर्ष से कांग्रेस का जिलाध्यक्ष के रूप में मैंने कार्य किया है और 2018 में मेरे ज़िले में छः की छः सीट कांग्रेस की आई थी और पार्टी ने मुझे भरोसा करके, मेरी निष्ठा पर भरोसा करके मुझे 2020 में उपचुनाव में टिकट दिया, मैं MLA बना। और चूँकि दो पद रहने के बाद मतलब ये है कि मेरा पूरा ध्यान रहता है मुरैना विधानसभा के उसमें और ज़िले का संगठन भी चलाना पड़ता है, तो अभी तक तो मैं चलाता हूँ, लेकिन ये अगला वर्ष जो हमारा चुनावी है तो इस कारण मैंने आदरणीय कमलनाथ जी से आग्रह किया था कि मैं इस्तीफा देना चाहता हूँ, मैं काफ़ी समय से, और अभी चूँकि संगठन के चुनाव है, ये वक्त है कि दूसरे कार्यकर्ताओं को मौका मिलना चाहिए और दूसरा व्यक्ति आना चाहिए, उसको मैं सहयोग करूंगा और अपने मूल अपने विधायकी कार्यकाल को और अपने संगठन जो पार्टी में मुझे जो भी जिम्मेदारी देंगे उसको मैं निभाऊंगा। और कुल मिला के ये है कि एक व्यक्ति एक पद का होना चाहिए, जो मैंने उसका पालन किया है। और निश्चित तौर पर आदरणीय कमलनाथ जी ने के नेतृत्व में मध्यप्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी और हमारा प्रयास होगा कि मुरैना से फिर हम ज़्यादा से ज़्यादा जीत कर आदरणीय कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाने का कार्य करेंगे।
तो क्या इस्तीफा मंजूर हुआ? कमलनाथ जी से आपकी बात हुई कुछ?
हाँ, निश्चित तौर पर मैं, मैंने आग्रह किया है तो उन्होंने मेरे आग्रह को स्वीकार किया, बोले ठीक है, अच्छी बात है। और बल्कि मुझे लगता है कि मैं समझता हूँ कि सभी विधायकों को देना चाहिए, क्योंकि सब अपने अपने क्षेत्र में उनको ध्यान देना चाहिए। संगठन का नया व्यक्ति जुड़ता है, नए व्यक्ति को सपोर्ट करना चाहिए। जिसको भी अध्यक्ष आदरणीय कमलनाथ जी अध्यक्ष बनाएंगे, हम उसको सपोर्ट करेंगे।
बिल्कुल साफ तौर पर यही कहना है कि लंबे समय से अध्यक्ष के पद पर थे और अब वो चाहते हैं कि संगठन चुनाव ऐसे में किसी दूसरे व्यक्ति को मौका मिले ताकि आने वाले विधानसभा चुनाव में वो फुल फ्रेश तैयारी कर सके। अब देखना ही होगा कि पार्टी किस तरीके से नए जिलाध्यक्ष को नियुक्त करती है और क्या ये नाराजगी है या वाकई एक व्यक्ति एक पद के आधार पर एक पद से इस्तीफा दिया गया है। अश्विनी सिंह के साथ सूरज शर्मा, बंसल न्यूज़, भोपाल।